NASA का mission है अंजान जगहों को explore करना हम जितना चानते हैं उसे हजारों गुना ज़्यारा चीज़ों को हम नहीं चानते और सच्चाई भी यही है NASA अपने scientists और spacecraft को space और solar system के अंतिम छोर तक भेजती है नए discoveries के लिए risk लेना भी ज़रूरी है Space exploration अंधेरे में मार्चिस ज़लाने की तरह है हम नहीं जानते की आगे क्या दिखाए देगा वहां तो कुछ भी हो सकता है Star systems जहां physics के laws लागू नहीं होते उस star को होना ही नहीं चाहिए था उन planets के बारे में आप क्या कहेंगे जो गलत दिशा में घुमते हैं मार्स पर G1 होने के सुराग मिले पसिफल लोल ने सही कहा था मार्स के सतय पर channels थे वहां एक मारश्यन civilization हो सकती थी क्या ancient document से lunar surface पर हुई कुछ अनोकी घटनाओं के clues मिलेंगे वो भी कुछ ऐसा ही कह रहे थे कि मून की सतय पर आग का एक बड़ा गोला दिखा था नासा के missions में कुछ चौंकाने वाली गड़बड़ी नजर आई और उन्होंने हमारे बेहतरीन वैग्यानिकों को भी हैरान कर दिया ये है Science Document Mysteries पेश करता है नासा के अनसुलजे रहस्य नासा के एस्ट्रोनॉट्स स्पेस में अपने सामने आने वाले किसी भी खत्रे का सामना करने को तयार रहते हैं सिवाए डूबने के उसके लिए कोई भी ट्रेन नहीं तो और किसी को भी नहीं मालूम था कि उसका सामना कैसे करना है कोई उनकी मदद के लिए कुछ नहीं कर सकता था हमें ठंडे दमाग से काम लेना था सीधी सी बात थी अगर ठंडे दमाग से काम नहीं लिया तो कहानी खत्म सोलह जुलाई सन दो हजार तेरा एस्टरनॉट्स लुका पमेटानो और क्रिस कैसिदे पहले से तैच गंटे के स्पेस वॉक पर जाने वाले थे और उन्हें इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बाहरी हिस्से में कुछ वाइटल इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट इंस्टॉल करने थे लेकिन 44 मिनट बाद हे पमेटानों को एक बड़ी चौंकाने वाली चीज नजर आई मुझे लगा मेरे सिर के पीशे काफी पानी जमा हो गया हो कैसदे इस पूरी घटना की शूटिंग कर रहे थे और वो अपने कलीक की उस लीक के सोर्स का पता लगाने में मदद करने लगे मैं उस सोर्स के बारे में नहीं बता सकता क्रिस ने लुका के हेलमेट में देखा तो उसमें पानी लगातार बढ़ रहा था समझ नहीं पाया कि वो पानी आ कहां से रहा था वो बैक से ही निकल रहा था पहले तो उने लगा कि पानी शायद उनके सूट के अंदर मौझूद ड्रिंकिंग बैक से निकल रहा है लेकिन वो शोर नहीं थे पामिटानों ने फौरन अपना ड्रिंकिंग बैग खाली कर दिया लेकिन पानी बढ़ता ही जा रहा था करीब आँठ मिनिट बाद पानी उनके कानों तक पहुच गया लगा कि काफी पानी है मुझे लग रहा था कि वो बढ़ता ही जा रहा है इसके लिए कोई भी ट्रेन नहीं होता और हमें नहीं मालुम था कि पानी कहां से आ रहा है और वो कैसे इतनी जल्दी जमा हो रहा है और उसे ने बटना कैसे है पानी उनकी आखों तक पहुच गया था और लगातार बढ़ता जा रहा था उनका सिर, स्पेस सूट, हेलमेट के अंदर सील्ड था इसलिए लूका किसी कीमत पर पानी हटा भी नहीं सकते थे हमें अब EBA2 के लिए EBA केस को टर्मिनेट करना पड़ेगा पामेटानो वापस एयर लॉक की ओर लोटने लगे और पानी उनके हेलमेट में जाने के बजाए उनकी स्किन से टपकने लगा वहाँ ग्रैविटी नहीं थी कि पानी गिर जाए इसलिए उसकी थोड़ी सी क्वांटिटी भी उनकी जान ले सकती थी पानी बढ़ता ही जा रहा था वो एक बॉल बन चुका था और उनके पूरे सिर को ढग चुका था उस वक्त तक मामला क्रिटिकल हो गया था क्योंकि पानी से उनका एरवे बंद होने लगा वो से पीने की कोशिश कर सकते थे लेकिन उसकी जगे और पानी आ रहा था इसलिए एरवे खुले रखने के लिए उन्हें काफी स्ट्रगल करना पड़ रहा था इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में अचानक अंधेरा चा गया क्योंकि वो प्रित्वी के शैडो में आ गया था पानी उनकी आँखों तक आ चुका था इसलिए एस्ट्रोनॉट को अपनी मेमरी पर रिलाई करना पड़ रहा था और वो सिर्फ अपने अनुमान से हैज की और बढ़ रहे थे जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की तरफ लगी थी क्रिस कैस्डे भी अपनी लाइन का इस्तिमाल करने लगे जो दूसरी साइड में लगी थी उस वक्त लोका बिलकु लखे ले थे बस किसी तरह से वापस लोट रहे थे उस वक्त दिमाग ठंडा रखना जरूरी था सिधी सी बात है अगर दिमाग ठंडा नहीं रखा तो कहानी खत्म फैसला आपको करना है पामेटानो हैज के अंदर जाने की कोशिश कर रहे थे और क्रू मजबूर सा खिड़की से बाहर देख रहा था क्रू के सदस्यों को पता था कि उनके पास बस कुछी सेकंड है इस केटोस्टोफिक स्पेस वर्क के आखिर में उनके हलमेट के अंदर करीब देर लीटर पानी था अगर वो एक भी गलती करते तो उनकी जान जा सकती थी उनकी कोई मदद भी नहीं कर सकता था जब तक एयर लॉक को खोला गया तब तक पामेटानों अपनी सांस रोके हुए थे गरीब दो मिनट तक उस तरह के क्रिटिकल सिचुएशन में बहुत ठंडे दमाग से काम लेना पड़ता है वरना बात बिगर सकती है क्विकली एफिशेंटलि उनका हेलमेट निकालना था तब उनकी जान बच सकती थी उस वक्षावधान रहना जरूरी था अगर जादा जल्द बाजी करते तो उनकी जान को खत्र हो सकता था हेवी हैंडेड मूवमेंट से एस्टरनॉट खुद भी पानी अपने मूँ में जाने से रोक सकते थे उनके कलीग्स जल्दी से उनका हेलमेट निकालने भागे भी लेकिन ग्रैविटी कम होने की वज़े से पामेटानों को सांस लेने से पहले अपने एरवेस को साफ करना था इस घटना के बाद नासा ने उस फेटल लीक की वज़े का पता लगाने के लिए जाच शुरू की नासा ने बता कि कूलिंग सिस्टम के एक ब्लॉग्ड लाइन की वज़े से ऐसा हुआ था लेकिन ये पता नहीं लग पाया कि लाइन ब्लॉग कैसे हुई थी पांच महीने की इन्वेस्टिगेशन के बाद नासा के टेक्नीशियंस ने बताया उस ब्लॉग्ड लाइन की वज़े था इनाउगनिक पार्टिकुलेट माटेरियल का एक लम लेकिन वो मटेरियल आखिर पामेटानों के एर टाइट स्पेस सूट में कैसे पहुँचा इस बात का पता नहीं लग पाया हलाकि वो इन्वेस्टिगेशन बड़ी बारी की से किया गया था पर असली वज़ा का पता नहीं लग पाया नासा के एस्ट्रोनॉट्स इंसान की जानी पहचानी हदों के पार जाते हैं और इस दौरान कई बड़े खतरों का सामना भी करते हैं गहरे स्पेस में मौझूद खतरों के बारे में कोई अंदाजार नहीं लगाया जा सकता लेकिन वो असली होते हैं नासा के साइंटिस्स ने दो ऐसे प्लैनेट साइज अबजेट्स का पता लगाया जो फिजिक्स के हर लौ को गलत साबित कर रहे थे एक प्लैनेट का उस सिस्टम के एक्विटोरियल प्लेन के बाहर से और्बिट करना अजीब है यहां तो दो प्लैनेटस ऐसा कर रहे थे उन प्लैनेटस का अपना लगी रास्ता था नासा के साइंटिस्त्स उन घटनाओं का भी सामना करने को तयार रहते हैं जिन्हें कभी किसी इंसान ने नहीं देखा सन 2012 में स्पेस एजेंसी की प्लानेट हंटिंग टीम ने एक ऐसी चीज़ देखी जिसने उसे भी चकरा दिया नासा के केपलर टेलिसकोप ने दूर दराज के सिगनल कॉंस्टलेशन में दो प्लानेट्स को और्बिट करते हुए देखा लेकिन टेलिसकोप से मिले डेटा बता रहे थे कि वो कुछ अननैचुरल कर रहे थे दूनों प्लानेट अपने एक्वेटोरियल प्लीन से बाहर आ गए थे स्टार इस तरह से नाच रहा था और प्लानेट उसके चारो और इस तरह से घूम रहे थे यह बात बड़ी ही अनोखी थी प्लानेट अपने स्टार के एक्वेटर के चारों और चक्कर लगाते हैं क्योंकि वही पर उनका ग्रेविटेशनल ग्रिप सबसे ज्यादा होता है और वो रोटेशनल फोर्स के साथ मिलकर डस्ट और गैस को खीचता है जिससे नए वर्ल्ड्स बनते हैं लेकिन उस स्टार के दोनों कमपेनियंस तो फिजिक्स के सारे नियम तोड़ रहे थे कैपलर 56 ऐसा पहला एक्स्ट्रा सूलर प्लैनेटरी सिस्टम था एक प्लैनेट का उस सिस्टम के एक्विटोरियल प्लैन के बाहर से और्बिट करना अजीब बात है यहां तो दो प्लैनेट्स ऐसा कर रहे थे उन प्लैनेट्स के बारे में क्या कहेंगे जो गलत दिशा में और्बिट कर रहे हैं तब मन में सवाल उटता है कि कहीं हम कनवेंशनल प्लैनेट्स के अलावा तो कुछ नहीं देख रहे हैं क्या वो सचमुशी प्लैनेट्स हैं या फिर कुछ आर्टिफिशल अगर वो बॉडिज आर्टिफिशल थी तो उन्हें स्टार वॉर्स के खतरनाख डेथ स्टार से कहीं ज्यादा बड़ा होना चाहिए था उसकी इंजिनेरिंग इंसान के पास मौझूद टेकनोलोजी से कहीं आगे की थी क्योंकि जो प्लानेट नैचरली बनते हैं उनके प्लानेटरी ओर्बिट ऐसे नहीं होते हैं उन दोनों प्लानेट्स के साथ जरूर कुछ अजीब हुआ था जिसकी वजह से दोनों ही अपने एक्विटोरियल प्लेन से बराबरी से मिसलाइन थे सवाल उठता है ऐसी फोर्स किस चीज से पैदा हुई हमारा अंदाजा था कि उससे काफी दूर एक एडिशनल बॉड़ी थी जो उससे कहीं ज़ादा बड़ी थी लेकिन हम ये नहीं जानते कि वो असल में है क्या या कितनी दूरी पर है हम बस इतना जानते हैं कि उससे काफी दूर ऐसी एक एक एक्स्ट्रा बॉड़ी ज़रूर है उस इन्विजिबल प्लैनेट को केपलर 56D कहा गया और माना जाता है कि वो बहुत बड़ा है जुपिटर से तीन या चार गुना बड़ा उससे इतना ज्यादा ग्रेविटेशनल पूल पैदा होता है कि वो अपने स्टार की ग्रेविटी से भी कमपीट कर सकता है वो दोनों चाहे कुछ भी हो दोनों डूम है तेरह करोड साल बाद वो स्टार इतना बड़ा हो जाएगा कि दोनों को निगल लेगा और तब उस अपाकलिप्स के बाद सिर्फ 56D नाम का डाक वर्ल्ड ही बच जाएगा नासा को इस तरह की सारी मिस्ट्रीज सिर्फ गैलेक्सी के दूर दराज के छोरों पर ही नहीं मिलती स्पेस एजेंसी के सैंटिस्ट्स को कुछ ऐसे स्ट्रेंज केसिस तो प्रत्वी के काफी करीब भी मिले हैं एक एयर ट्राफिक कंट्रोलर को एक बड़ा ही मिस्टीरियस ट्रैंस्मिशन मिला अचानक वो एयर ग्राफिक कंट्रोलर बात कर रहा था और उसने बताया कि उसके प्लीन के पास आस्मान में कुछ उड़ रहा था अचानक वो एयर ग्राफ्ट गायब हो गया ये बड़ी डरावनी बात थी, लोग ऐसे गायब नहीं होते वो गटना इतनी अनोखी थी कि उसने नासा के एक सीनियर साइन्टिस्ट का भी ध्यान खीजा 21 अक्टूबर 1978 शाम के 7 बज कर 6 मिनिट पर मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया के एयर ट्रैफिक कंट्रोल सेंटर को ट्रेनी पाइलेट फ्रेडरी वलेंटिस से एक बड़ा स्ट्रेंज ट्रांस्मिशन मिला तीस मिनट बाद ही मानो आसमान तूट पड़ा हो जब वो ऑस्ट्रेलिया के कोस्ट के करीब पहुँचे तो उन्होंने पूछा कि क्या जब एयर ट्रैफिक कंट्रोलर स्टीव रॉबी ने जाच की तो पता लगा कि उस वक्ट बास्ट्रेट के ऊपर कोई और फ्लाइट शेडियूल्ड नहीं थी वलेंटिस ने रेडियो कॉंटेक्ट बनाये रखा और जल्दी ही उनके रिपोर्ट्स बड़ी चौंकाने वाली लगने लगी उसके बाद किसी ने फ्रेडी वलेंटिस की कोई आवाज नहीं सुनी लेकिन उस डूम प्लेन से लगातार ट्रैंस्मिशन आता रहा वो आवाज बड़ी ही स्क्रैची थी उस ट्रांस्मिशन की आवाज मेटलिक लग रही थी वो आवाज करीब 17 सेकिंड तक रही वैसी कोई आवाज एयर ट्रैफिक कंट्रोलर ने पहले कभी नहीं सुनी थी और मामले की इन्वेस्टिगेशन के दौरान वलेंटिस या उनके एयर क्राफ्ट का फेड बताने वाला एक भी विटनेस नहीं मिला और फिर ना तो वलेंटिच मिले और ना ही उनका एयर प्लेन उस्ट्रेलियन गवर्मेंट ने भी इन्वेस्टिगेशन करवाई जब उसे कुछ भी नहीं मिला तब मिसिंग पाइलेट की फैमिली ने नासा के एक रिसर्च साइंटिस से मदद मागी हैंस ने इस घटना को मेलबर्न एपिसोट कहा और नासा में अपनी रिसर्च ड्यूटीज के अलावा वो इसकी भी जांच पर दाल करते रहे उनके अलावा शाद कोई और वैलेंट इस केस की जांच नहीं कर सकता था सही जवाब की तलाश में हैंस ने हर लीड की जांच की उन्होंने इस केस से जड़े हर शक से पूस्ताच की सारे एरक्राफ्ट मेंटिनिंस रिकॉर्ड्स देखे वो हर उस सुराग की जांच करने लगे जिससे उस प्लीन के बारे में कुछ पता लग पाता चार महिने की मेहनत भरी रिसर्च के बाद हैंस ने एक ऐसा सुराग ढूड निकाला जो पहले किसी ओफिशियल गवर्मेंट इन्वेस्टिकेशन में नहीं मिला था एक अनोखा फोटोग्राफ जिसमें एक अंजान एरियल अनामली दिख रही थी ठीक उसी वक्त उस्ट्रेलियन कोस्ट से करीब 100 किलोमीटर दूर एक फोटोग्राफर ने संसट की एक फोटो ली इसे आप एक कोइंसिडेंट भी कह सकते हैं लेकिन उस वक्त उस फोटोग्राफर ने जो फोटो ली थी उसमें समंदर के उपर आसमान में उड़ता एक अनाइडेंटिफाइड अबजेक्ट दिखाई दे रहा था एक माहिर इन्वेस्टिगेटर हैंस ने उस फोटो की ऑथेंटिसिटी पर सवाल उठाया लेकिन उसकी वज़े से इन्वेस्टिगेशन के कई नए पोटेंशल एवेन्यूज भी खुल गए थे वो फोटो भी वेलेंटिस की साइटिंग के समय ही ली गई थी इसलिए ये कहा जा सकता है कि उन दोनों के बीच कोई रिष्टा तो जरूर था हेंज ने अपना पूरा ध्यान वो लेंटिस के फाइनल ट्रैंस्मिशन से आने वाली आवाजों पर लगाया सन 1987 में नासा के इन्वेस्टिगेटर ने एक बड़ी ही चौंकाने वाली हाइपोथिस दी हेंज जैसी किसी हस्ती का ये दावा अपने आप में बड़ा ही चौकाने वाला था लेकिन हेंस और दूसरे इन्वेस्टिगेटर्स को बाकी के एक्स्प्लेनेशन्स को भी ध्यान में रखना था यूएस एर फोर्स के फॉर्मर पाइलेट और अस्टॉनमर जेम्स मकेही ने एक कम कंट्रोवर्शिल थियरी दी जो अभी तक प्रूव नहीं हो पाई है ये तो जाहिर है कि उन्होंने जो चार लाइट्स देखी थी वो मर्कुरी, वीनस, मार्स और एक ब्राइट स्टार इम्पीरियूस की लाइट्स थी उस रात वीनस कुछ जाधा ही ब्राइट हो गया था उन्होंने उसे देखा और फिर अजाने में ही अपने प्लेइन को स्लो टन में डाल दिया और जैसे जैसे वो टन बढ़ता गया, वो और जाधा टाइटर और फास्टर होता गया उसकी लिफ्ट कम होने लगी, फिर वो एयरक्राफ्ट नीचे आने लगा और जल्दी आउट ओफ कंट्रोल हो गया लेकिन उस वक्त उनका माइक चल रहा था, वो आवास कैसी थी? क्या वो एयरक्राफ्ट जी फोर्सिस की वज़े से तूट रहा था, या वो एक ग्रैवियार्ड स्पिन था, हम इसके बारे में कुछ नहीं जानते हेंस अपनी इन्वेस्टिकेशन में इस नतीजे पर पहुँचे कि वलेंटिस का प्लेन शायद समंदर में क्रैश हो गया था, लेकिन वो कभी किसी एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल इन्वॉल्ब्मेंट से इनकार नहीं करते हैं, और कोई और सबूत नहीं मिलने की वज़े से ये केस आज भी ओपन है, हेंस ऐसे इगलोते साइंटिस्ट नहीं हैं, जिन्होंने ये कहा हो कि हम अकेले नहीं हैं, एक पायनियरिंग एस्टॉनमर ने रेड प्लानेट की सतह पर इंटेलिजन्ट लाइफ के साइंस देखे, वो बड़ी एक्साइटिंग बात थी क्योंकि वो एक बहुत बड़ी कैनाल थी, और इस तरह की कोई चीज को एक बड़ी सिविलाइजिशन ही बना सकती है। सौ साल से ज्यादा वक्त बिताने के बाद एक नासा प्रोब को मार्स पर पानी के चैनल्स दिखे। हमारे पास सुबूत है कि आज भी उस प्लैनेट पर पानी है। हमें अब जो और्बिटल इमेजिस मिल रही हैं उनसे पता लगता है कि वो चैनल्स ही हैं और काफी फ्रेश भी हैं। लेकिन मार्स के कनाल आखिर हैं क्या। आज नासा के बेहद आला दरजे के स्पेस क्राफ्ट की मदद से हम दूसरे वर्ल्ड्स और डिस्टेंस स्टार्स को देख सकते हैं। आज इस टेक्नोलोजिकल प्रोग्रेस की वाइट हीट ने कई एंशेंट सुपरस्टीशन भी तोड़ दिये हैं। लेकिन कुछ बिलीव्स को हम डिस्मिस नहीं कर सकते हैं। पांच सितंबर सन 1877 नियंडर्थल्स के दौर के बाद प्लैनेट मार्स पहली बार प्रित्वी के बहुत करीब आ गया था। एक इटालियन एस्ट्रानोमर जियोवानी स्कैपरेली ने मौके का फाइदा उठाया और रेट प्लैनेट को बहुत करीब से देखा। अपने उन अब्जर्वेशन के दौरान स्कैपरेली ने मार्स की सतह पर कुछ बड़ा ही एक्स्ट्रा ओर्डिनरी देखा। उन्हें उसकी सता पर कुछ सफेद लाइन्स देखी जिन्हें उन्होंने कनाल्स कहा। जब रेट प्लानेट पर कनाल्स जैसी नजर आने वाली उन चीजों के नेटवर्क की खोज हुई तो अमेरिकन साइंटिफिक कम्यूनिटी के कई बड़े प्लेयर्स पर बहुत गहरा असर हुआ। पर्शिवल लोवल बड़े मशूर अमेरिकन अस्ट्रोनमर थे। उन्होंने मार्स पर जो पैटन्स देखे थे उन्हें ट्रॉ किया और वो कनाल्स ही थे। जब ये बात उठी कि मार्स पर शायद कनाल्स का नेटवर्क है तब एस्ट्रोनमर ये भी कहने लगे कि शायद मार्शन सिविलाइजेशन भी हो। जो नहीं बनाये थे। हम लोग ये जानते हैं कि दुनिया की चौथी सबसे महेंगी फिल्म 19th सेंचुरी की एस्टॉनमी से इंस्पायर थी। ये बात मानी जा रही थी कि वहाँ एक एडवांस सिविलाइजेशन है जो अपने डाइंग प्लैनेट को बचाना चाहती है। ये सब हुआ था दूसरे प्लैनेट पर इसकी वजह से वो जगह भी हुमन कल्चर का हिस्सा बन गई। हुमन स्टॉरी का हिस्सा बन गई। लंबे समय से प्रित्वी पर रहने वाले लोग मानते थे कि वहाँ मार्शियल्स हैं। फिर हमने वहाँ सटलाइट्स भेजे, प्रोब्स भेजे और उन्होंने वहाँ से मास की क्लोज अपिक्चर स्लिंग। लेकिन वहने वहाँ कैनाल्स, पानी, या फिर अट्मोस्फियर, ऐसा कुछ भी नहीं दिखा। लोवल ने जिन चैनल्स को देखा था, वो किसी मार्शियन सिविलाइजेशन के साइन्स नहीं थे। नासा के सर्वे मिशन से उन चीजों के अल्टरनेटिव एक्स्प्लेनेशन्स मिले। जो उन्होंने अपने प्रीमियम टेलिस्कोप से देखी थी। अगर हम आज ली गई मार्स की एक तस्वीर को डी फोकस करके देखें, तो वो वैसी ही दिखेगी जैसी 19th सेंचुरी के एक टेलिस्कोप से दिखती थी। उस प्लैनेट के डार्क एरियाज मौफ होकर लाइन्स जैसे दिखते थे और वही इंटरकनेक्टेड वाटर वेस की नेटवर्क जैसे नजर आ रहे थे। लेकिन सच तो ये है कि वो शेप्स मार्श टोपोग्रफी की करेक्टरिस्टिक थी। हमारा दिमाग हमें उन जगहों पर भी पैटर्स दिखा देता है जहां कोई पैटर्न नहीं होता है। वो पैटर्स भले ही इल्यूजन थे लेकिन नासा के रीसेंट मार्श मिशन से ये तो जरूर पता लगा है कि मार्श पर कभी पानी था। जो ये मानती है कि मार्श पर पानी था। शायद वहां कभी केनाल्स रहे हो लेकिन अभी तो नहीं है। 1960 से ही साइंटिस्ट्स ये मान रहे हैं कि मार्श करीब करीब पूरी तरह सूखा है। लेकिन सन 2011 में प्रोफेसर अलफ्रेड मैकवन ने नासा के मार्श रिकॉनेसंस और्बिटर से आई तस्वीरों में बड़ी चौकाने वाली बात देखी। हमें वहां के steep slopes पर dark lines दिखाई दी रही थी और वो गर्मी के मौसम में slope पर धीरे धीरे या incrementally बढ़ रही थी। इन में सबसे exciting बात ये थी कि हम उन लाइन्स को actual liquid water मान रही थे और वो slopes पर से धीरे धीरे नीचे जा रहा था। वहां हमें कई कलीज भी दिखी जो craters के side से निकल रही थी। उनमें थोड़ा बहुत पानी था। जैसे छोड़े जरने हो वो शायद आदा घंटे तक रहता था। लेकिन आज हमारे पास इस बात के सुबूत हैं कि इस प्लैनेट पर आज भी थोड़ा बहुत पानी है। हम कह सकते हैं कि एक माइन में परसिवल लोवल सही थे, मार्स के सतय पर ऐसे channels थे जिनसे होकर पानी एक से दूसरी जगा तक जाता था। लेकिन क्या पानी का मतलब है कि वहाँ लाइफ भी है। 16 दिसंबर सन 2014 को सुबह के साढ़े दस बजे नासा ने एक चौंकाने वाली अनौंसमेंट की। आज हम ये बात दावे से कह सकते हैं कि मार्स के एटमोसफेर में कभी कभी मैथियन होता है। और मार्स पर कुछ जगहों पर इंशियन्ट रॉक्स में और्गैनिक्स भी प्रिजर्वड हैं मतलब इस बात की पूरी संभावना है कि वहाँ कभी जीवन था। हम अभी ये नहीं कह सकते कि हमें मार्स पर लाइफ के एविडेंस मिल गए हैं लेकिन उनमें से कुछ हाइपोथिसिस करते हैं कि हम बविश्य में ऐसा कह सकते हैं। इतिहास में पहली बार नासा ने ओफिशियल ही माना था कि शायद मार्स पर कभी जीवन था। नासा का अगला मार्स रोवर अब सन 2020 में जाने वाला है। तब तक मार्शेन कनाल्स में लाइफ होने की बात फिक्शन ही रहेगी। एक मिस्टीरियस एस्टेरॉइड बड़ी अजीव हरकतें कर रहा था। वहाँ अगर क्या हो रहा था? वो बड़ी ही अनुखी बात थी। कहीं ये स्पेस रोग किसी इंटलिजन्ट कंट्रोल में तो नहीं था। अगर वो एस्टेरॉइड ही था तो वो उन एस्टेरॉइड से बिलकुल अलग था जहने हमने आज तक देखा है। कुछ साइन्टिस्ट मानते हैं कि एक एस्टेरॉइड बड़ी आसानी से एक शिप में ट्रांस्फॉर्म हो सकता है। एक एस्टेरॉइड किसी स्पेस क्राफ्ट के लिए परफेक्ट रेडिमेट शल होता है। हम इंसान इतनी बड़ी चीज़े नहीं बनाते। अगस्थ 2013 हवाई पैन स्टार सर्वे टेलिस्कोप पर मौझूद एस्ट्रोनोमर्स ने जुपिटर और मार्स के बीच एक बड़ा ही अनुखा अबजेक्ट देखा। शुरुवात में तो उसकी पहचान नहीं हो पाई लेकिन बाद में उसे एस्टेरोइड P5 कहा गया। उस एस्टेरोइड में सबसे अनुखी बात ये थी कि उसमें कई कॉमेटरी टेल्स दिखाई दे रही थी। एस्ट्रोनमर्स ने जो देखा उससे वो बहुत हैरान थे। और छे टेल्स की बाद तो हम सोच भी नहीं सकते थे। वो टेल्स बार-बार नजर आती और गायब हो जाती। डायरेक्शन भी शिफ्ट कर लेती। वहाँ कुछ हो रहा था। एस्टेरोइड को टेल नहीं होती और छे का तो सवाल ही नहीं उठता। जब साइन्टिस्ट इस मिस्ट्री को सॉल्व कर रहे थे तब लोगों का स्पेकुलेशन बढ़ने लगा। एक थियरी ये थी कि वो टेल्स शायद एक स्पेस कोलिजन से बनी डेबरी थी। लेकिन डेटा इसे सही नहीं ठहरा रहे थे। हम किसी ऐसे कोलिजन की बात नहीं कर रहे जो अपने आप में इकलौता हो। हम वक्त के साथ एवॉल्व होने वाली टेल्स की बात कर रहे हैं। वो कई महिने के दौरान बनी थी। मतलब ये काम किसी अलग मेकानिजम का था। लेकिन अगर वो टेल्स किसी कोलिजन से नहीं बनी थी, तो फिर उन 6 टेल्स के बनने की वज़र क्या थी। कुछ लोग मानते हैं कि ये attitude control thrusters के traces थे। attitude jets उस thrust के pulses होते हैं जिनका इस्तमाल एक spacecraft के motion को कंट्रॉल करने के लिए किया जाता है। हाला कि ये बात science fiction ही लगती है, लेकिन इससे सही scientific sense भी बनता है। एक asteroid किसी spacecraft का एक perfect ready में चल होता है। एरो डाइनिमिक्स का तब कोई मतलब नहीं होता, जब हम स्पेस के वैक्यूम में ट्रावल करते हैं, और फिर रॉक से एक बहतरीन स्ट्रक्चर बनता है, वो रिडियेशन के खिलाफ बड़ा अच्छा प्रोटेक्शन भी होता है. एसा लगता है कि जब हम पी फाइफ में देख रहे हैं, वो असल में सूरच के रेगूलेशन से घूमते एक अबज़ेक्ट की वज़ा से हो रहा है. और एक समय पर वो इतनी तेजी से घूमता है कि material उसकी सता छोड़ने लगते हैं. इसलिए जब हम इसे किसी दिन देखते हैं, तो उसकी tail orientation की दिशा में नज़र आता है. लेकिन जब हम उसे दूसरे दिन देखते हैं, तो वो पिछली बार के मुकाबले कई बार spin करता है. इ अंस्टेबल मटेरियल के avalanches बहुत तेजी से पीक से घाटी के ओर आते हैं और स्पेस में material के fine stream की तरह पहलते हैं, जो एक tail की तरह दिखाई देते हैं. अगर P5 एक asteroid भी है, तो स्पेस रॉक्स को स्पेस क्राफ्ट में convert करने की बाद उतनी भी चौकाने वाली नहीं होगी, जितनी सुनने में लगती है. NASA इस science fiction की बाद को सन 2020 के बाद fact में बदलने की बाद कर रही है. NASA भी asteroid को उनके current orbit से निकाल कर, slightly different orbit में पहुचाने की कुशिश कर रही है, तब वो human exploration के लिए ज़्यादा उप्योगी होंगे. NASA की unexplained files के archives में, सबसे चौकाने वाली sightings वो one of events है, जो अपने पीछे कोई सुराग नहीं छोड़ते. जब हम ऐसे किसी चीज़ के बारे में सुनते हैं, तो दिमाग में सबसे पहले किसी devastating हतियार की ही बात आती है. कई सौ साल के अंतर पर दो eyewitnesses ने रात के आस्मान में एक बड़ी ही अनुखी चीज़ देखने की बात कही थी. दोनों एक ही जैसी चीज़ की बात कर रहे थे, मून की सतह पर एक बड़ा सा आपका गोला देखने की. लेकिन हमारा मून तो geologically dead माना जाता है. किसी भी known force से ऐसा कुछ नहीं हो सकता. नासा के spacecrafts और telescope बड़ी ही incredible rate पर distant planet और star systems के नए डेटा जमा करते हैं. लेकिन कुछ बड़ी ही compelling mysteries आती हैं बिलकुल unexpected sources से. पांच नवंबर सन 1953 फिजिशन और amateur astronomer डॉक्टर लियान स्टूवर्ड लूनर सर्फिस के meticulous observation की तैयारी कर रहे थे. सर्दियों के मौसम में एक रात उन्होंने कुछ बड़ा ही अनुखा देखा. उन्हें एक छोटा सा डॉट नजर आया मौन की सतह पर जो एक बड़े आग के गोले को represent कर रहा था. स्टूवर्ड ने फोरण कैमरा उठाया और उस weird event की तस्वीर ले ली. स्टूवर्ड की उस फोटो में मौन के उपर एक bright spot नजर आ रहा था. वो क्या था? ये किसी के समझ में नहीं आ रहा था. स्टूवर्ड मान रहे थे कि उन्होंने मौन की सतह पर एक massive object को explode होते देखा था. उन्होंने अपनी साइटिंग को publish करवाया. लेकिन supporting photographic evidence होने के बावजूद scientific community ने उनकी बात पर यकीन नहीं किया. कई साल तक स्टूवर्ड के observations को ignore किया जाता रहा, यहां तक कि उनका मजाग भी उड़ाया गया. उस incident को स्टूवर्ड event कहा गया और वो करीब 50 साल तक investigators को हैरान करता रहा. कुछ astronomers मानते थे कि ऐसा ही कुछ Zervais of Canterbury नाम के एक English monk ने सन 1178 में देखा था. फाइव monks ने कहा था कि moon एक fiery sphere की वजह से दो टुकडों में बट गया था. उसकी टकर से पुरा moon कापने लगा था. उस वक्त भी हम एक bright new moon को देख रहे थे जो उस phase में नज़र आता है. उसके horns तब east की ओर जुके हुए थे. अचाना की उसके upper horns के दो टुकडे हो गए और उस दरार में से एक तेज लपट निकली. और वो लपट काफी दूर तक गई और उसमें से आग, दहकते कोईले और चिंगारिया निकल रही थी. वो जिस घटना की बात कर रहे थे वो काफी हद तक Stuart इवेंट जैसी थी. जब हम ऐसे किसी चीज के बारे में सुनते हैं, तो दिमाग में सबसे पहले किसी devastating हतियार की ही बात आती है. लेकिन कुछ लोगों ने उस sightings को एक natural phenomenon से जोड़ा. एक तेज़री ये थी कि वो एक meteor था जो हमारी तरफ आ रहा था. और meteors वैसे ही दिखते भी हैं. लाइट का एक जोगा, अगर वो हमारी तरफ आ रहे हैं तब, लेकिन उस थेओरी के साथ बड़ी problem ये है कि meteors उतनी देर तक नहीं टिकते, जितनी देर तक Stuart ने देखा था. जवेस ने मून पर जिस explosion की बात की है, वो किसी meteor flash से नहीं हो सकता. नासा ने उन sightings को इतना seriously लिया, कि उसने सन 2002 में अपनी Jet Propulsion Laboratory की एक टीम को Stuart की इस photo को analyze करने को कहा, ताकि इस राज का पता लग सके. उन्होंने शुरुवात में इसे एक asteroid impact माना, और फिर वही किया जो scientist हमेशा करते हैं, वो सबूर ढूरने लगे. JPL टीम ने Stuart की photo देखी, और फिर ये अंदाजा लगाने लगे उस photo में जो explosion दिख रहा है, उसके लिए कितनी impact energy की जरूरत पड़ेगी. इसके अलावा वो उस impact से बने crater के size का भी अंदाजा लगाने लगे. NASA टीम ने सन 1994 में Clementine spacecraft से ली गई मून की सतह की 6 लाख high resolution photos की मदद से उस crater को ढूंड़ना शुरू किया. उन images की cross referencing से उन्होंने उस crater के possible size का अंदाजा लगाया और तब उन्हें एक possible candidate भी मिल गया. जब Clementine lunar orbiter उस impact के probable location पर पहुँचा तब वहाँ एक fresh crater नजर आया. और फिर क्या था? जैकपॉट. हमने उसे ढूंड लिया था. मून की सतह पर अंगिनत क्रेटर्स हैं. उन में से कुछ तो कई करोड साल पुराने हैं. लेकिन Clementine image में दिख रहे crater की close analysis से पता लगा कि वो Stuart sighting के आसपास ही बना था. हम जानते थे कि वो नया है क्योंकि crater से निकली debris गहरे नीले रंकी थी और Stuart के observation के बाद उसी जगह पर crater बन सकता था. NASA के data बता रहे थे कि Stuart ने करीब 22 मीटर चौड़े asteroid को मून की सतह से करीब 40,000 किलोमीटर प्रती घंटा की रफतार से टकराते हुए देखा था. वो blast हिरोशिमा पर हुए nuclear explosion से 35 गुना ज्यादा powerful था. NASA investigation भी मून की सतह पर आग का एक विशाल गोला देखने की Dr. Stuart की बाद को ही justify करता था. लेकिन हाल में मिला एक सबूत, NASA के official conclusion को challenge करता है. वो mystery एक बार फिर से खुल गई थी और उसकी वज़ह ये थी कि कुछ पुरानी फोटो से पता लगा कि वो crater असल में Stuart के observation से काफी पहले से वहाँ था. ऐसे में mystery बरकरार थी कि Stuart ने असल में क्या देखा था. हम उसे एक unexplained puzzle तो नहीं कह सकते. Space Shuttle Discovery ने एक classified payload deployed किया तो कई बड़े अनोखे objects dramatic exit करने लगे. एक साथ rockets की पूरी series निकलने लगी. ये एक पड़ी कमाल की तस्वीर थी. आखिर mission SDS-39 स्पेस में क्या deploy कर रहा था? उस canister में मौझूद चीजों के details आज भी classified है. जब NASA के scientific missions इंसान के knowledge के frontiers को पार करते हैं, तब ये space agency हमेशा चर्चा में आ जाती है. लेकिन उसके कई mission ऐसे भी होते हैं, जो secrecy की चादर में ढखे रहते हैं. 28 अप्रेल सन 1991 को, कई technical delays के बाद, NASA के Kennedy launch platform से space shuttle discovery को finally blast off किया गया. 3, 2, 1. Department of Defense के लिए research flight discovery का ignition और lift off हो चुका है. ये Department of Defense का पहला unclassified mission था, जिससे NASA perform कर रही थी, लेकिन इसके अंदर एक classified payload रखा था. वो classified चीज थी multi-purpose release canister. नाम से तो वो चीज हामलेस लग रही थी, लेकिन उसके अंदर कुछ भी हो सकता था. अपने initial tasks खतम करने के बाद, क्रू ने discovery का वो top secret cargo उतारना शुरू किया. उस classified payload को deploy करने के कुछ दिर बाद ही चेंबर में लगे camera कुछ ऐसे objects को देखने लगे, जो screen के initial हिस्से से उपर की और जा रहे थे. ऐसा लग रहा था जैसे एक साथ कई rockets उड़ने लगे हूं. उस वक्त कई चीजे बहुत तेजी से, कुछ खास वक्त के लिए एक ही साथ एक ही दिशा में shuttle से दूर जा रही थी. वो एक कमाल का नजारा था. उन objects को live video feed पर देखा जा सकता था, लेकिन ना तो crew ने, ना ही mission control ने उस अनोखी घटना के बारे में कुछ भी कहा. Classified mission communications strictly controlled होते हैं. Department of Defense से चोड़ी कोई भी बात सिर्फ military ही सुन सकती है. NASA उन objects के बारे में कुछ नहीं कह सकती थी, या कहना नहीं चाहती थी. लेकिन कुछ observers ने अंदाजा लगाया कि उन objects के अचानक नजर आने और discovery के military cargo के बीच कोई रिष्था जरूर था. वो एक तरफ तो top secret mission पर थे, लेकिन दूसरी तरफ वो objects भी नजर आ रहे थे, जो पृत्वी से दूर जा रहे थे. उन दौनों को एक साथ नहीं जोडने का सवाल ही नहीं उड़ता. उस वक्त एक अफवा ये भी पहली थी कि वो payload असल में स्टार वार्स से जुड़ा था. वो project space को militarize करने के लिए था. Strategic Defense Initiative को स्टार वार्स भी कहते हैं, जो 1980s में develop किया गया. ये एक futuristic program था और इसे space based weaponry की मदद से missiles को मार गिराने के लिए शुरू किया गया था. लेकिन कुछ लोग मानते हैं कि इसके कुछ और objectives भी थे. स्टार वार्स प्रोग्राम रेगन एरा की legacy है. उस वक्त तक इसके कई बड़े ambitious parts को छोड़ दिया गया था. लिकिन एक बड़ी एहम technology develop कर ली गई थी. जिसके बारे में हमें आज तक कुछ भी नहीं बताये गया. वो शायद एक satellite था या फिर कोई हतियार. दावे से कोई कुछ नहीं कह सकता. वो अनोखे objects बाद में फिर कभी नहीं दिखे. नासा के scientist ने university की mysteries को explore करते वक्त देखा कि हमें आज भी अपने past से कई lessons सीखने हैं. सच शायद fiction से कहीं ज्यादा अनोखा हो. Space कई मामलों में बड़ा ही खतरनाक हो सकता है. उनकी आँखों में पानी आ रहा था और वो बढ़ता ही जा रहा था. और पृत्वी पर भी बहुत सी ऐसी चीजे हैं जिनके बारे में हम आज भी कुछ नहीं जानते.